टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के फाइनल का मंच सज चुका है, जिसमें भारत और southafrica एक दूसरे से विश्व कप के खिताब के लिए भिड़ते नजर आएंगे। ऐसे में इन दोनों ही टीमों की क्या ताकत है और क्या कमजोरी है, इस बात को जानने के लिए सभी लोग बहुत बेसब्र हैं। कौन सी टीम है वो जो 29 जून को दूसरी टीम को पछाड़ करके 2024 के टी ट्वेंटी का विश्व विजेता बनेगा। वैसे तो क्रिकेट की टीम में 11 खिलाड़ी होते हैं और इसको प्लेइंग 11 बोलते हैं। 11 के 11 खिलाड़ियों का योगदान टीम की जीत में महत्वपूर्ण होता है। सभी खिलाड़ी अच्छा खेलेंगे तभी जाकर के कोई टीम विजेता बन पाती है। लेकिन जब भी कोई बड़ा इवेंट होता है तो कुछ खिलाड़ी ऐसे नजर आते हैं जो हर मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस देते हैं, चाहे वो लीग राउंड हो, चाहे नॉकआउट राउंड हो या फिर वो फाइनल बैटल। तो यहाँ इस वीडियो में भी हम बात करने वाले हैं इंडिया और southafrica के ऐसे छह छह खिलाड़ियों के बारे में जिन्होंने इस पूरे विश्व कप में बेहद शानदार प्रदर्शन किया है और अपनी टीम को हर एक मुश्किल से निकाल करके फाइनल तक लेकर के आ गए हैं। यहाँ हम भारत के छह खिलाड़ी लेंगे और छह खिलाड़ी southafrica के लेंगे। हम इन खिलाड़ियों की आपस में कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि कौन सा खिलाड़ी ज्यादा दमदार है और कौन सा खिलाड़ी फाइनल बैटल में अपनी टीम को विजेता बनाने का मादा रखता है। तो बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ। शुरू करते हैं फाइनल से पहले का ये महा फाइनल मुकाबला। तो पहला महामुकाबला है rohitsharma और quintondekock के बीच। दोनों ही अपनी अपनी टीम की तरफ से ओपन करते हैं और टीम को अच्छी शुरुआत देने की जिम्मेदारी दोनों ही बखूबी निभाते हैं। इस टूर्नामेंट की बात करें तो rohitsharma थोड़े से आगे नजर आते हैं। उन्होंने इस विश्व कप में 248 रन बनाए हैं और quintondekock अब तक 204 रन बना सके हैं। तो ऐसे में ये देखना दिलचस्प रहेगा कि दोनों महारथी इस विश्व कप फाइनल में अपनी टीम को विश्व विजेता बनाने के लिए कैसा प्रदर्शन कर पाते हैं। अगला जो महामुकाबला है वो है suryakumaryadav और davidmiller के बीच। हम जानते हैं कि दोनों ही विस्फोटक बल्लेबाज हैं और दोनों अपनी ही दम पर मैच का पासा पलटने का दम भी रखते हैं। जहां suryakumaryadav टी ट्वेंटी के निर्विवाद रूप से नंबर 1 बल्लेबाज हैं, वहीं davidmiller cricket के किसी भी फॉर्मेट में अपने दम पर मैच जिताने की क्षमता रखते हैं। अगर इस विश्व कप की बात की जाए तो suryakumaryadav davidmiller से थोड़े से आगे नजर आते हैं। जहां suryakumaryadav अब तक इस विश्व कप में एक सौ छियानवे रन बना चुके हैं, वहीं davidmiller 148 रन ही बना सके हैं। ऐसे में अब देखना दिलचस्प होगा कि इस फाइनल मुकाबले में कौन सा ताबड़तोड़ बल्लेबाज अपनी टीम को जीत दिला पाता है। अगला जो महामुकाबला है वो है risbahpant और henrichklassen के बीच। हम जानते हैं कि दोनों ही भरोसेमंद बल्लेबाज हैं, क्लासिक के साथ साथ विस्फोटक बल्लेबाज भी हैं। जहां risbahpant इस टूर्नामेंट में अब तक 171 रन बना चुके हैं, वहीं henrichklassen थोड़े से पीछे और 138 रन ही अब तक बना सके हैं। लेकिन क्लासेन के बारे में हम जानते हैं कि वो किसी भी पल मैच का रुख पलट सकते हैं और अपनी दम पर वो किसी भी टारगेट को अचीव भी करवा सकते हैं। ये तो होगा दोनों ही टीम के तीन-तीन वो विस्फोटक बल्लेबाज जो इस टूर्नामेंट में खूब चले। इनके अलावा भी दोनों टीमों में कुछ ऐसे बल्लेबाज हैं जो कभी भी मैच का रुख पलट सकते हैं, हालांकि उनकी फॉर्म इस विश्व कप में सवालों के घेरे में, जिनमें से कि viratkohli भारत की तरफ से और southafrica की तरफ से उनके कप्तान aidenmarkram है। दोनों की फॉर्म इस विश्व कप में ठीक ठाक नहीं चल रही है, लेकिन दोनों का ही कद इतना बड़ा है कि उनको फाइनल में कम नहीं आंका जा सकता। अब देखना यहां पर यह है कि दोनों ही अपनी टीम के लिए फाइनल में मैच जिताऊ प्रदर्शन कर पाते हैं या नहीं। तीन तीन बल्लेबाजों के बाद हम देख लेते हैं दोनों ही टीमों के वो तीन तीन धुरंधर गेंदबाज जो इस विश्व कप में लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और लगातार विकेट निकाल रहे हैं। तो गेंदबाजों का पहला मुकाबला होता है अर्शदीप सिंह और एनरिक नॉर्किया के बीच, जहां अर्शदीप सिंह अब तक 15 विकेट ले चुके हैं तो वहीं एनरिक नॉर्किया भी उनके लगभग बराबर 13 विकेट ले चुके हैं और दोनों ही अपनी टीम के लिए मैच जिताऊ प्रदर्शन लगातार करते जा रहे हैं। ऐसे में अब देखना दिलचस्प है कि फाइनल में किसकी गेंद का सिक्का जमता है। गेंदबाजों का अगला मुकाबला है jaspritbumrah और कगिसो rabada के बीच। यहाँ पर दोनों ही गेंदबाजों ने अब तक बेहतर प्रदर्शन किया है, जहां बुमराह 13 विकेट ले चुके हैं तो कगिसो rabada भी 12 विकेट लेकर के उनके लगभग बराबर में ही है। दोनों ही अपनी टीम की गेंदबाजी की कमान संभालते हैं और गेंदबाजी की जान भी है। मैच जिताऊ प्रदर्शन करने में दोनों ही अपनी टीम की तरफ से अग्रणी हैं। गेंदबाजी का अगला महामुकाबला है kuldeepyadav और tabrezshamsi के बीच। दोनों ही अपनी घूमती हुई गेंदों से विपक्षियों को परेशान करने में महारथी हैं। जहां kuldeepyadav इस टूर्नामेंट में अब तक 10 विकेट ले चुके हैं, वहीं tabrezshamsi 11 विकेट ले चुके हैं। तो यहां पर कुल मिलाकर के दोनों ही गेंदबाज अपनी गेंदों से मैच का पासा पलटने का दम रखते हैं और अपने दम पर इन लोगों ने कई मैच इस विश्व कप में जिताए भी हैं। और अब देखना यह है कि फाइनल बैटल में अपनी टीम के लिए किस प्रकार का प्रदर्शन करने में सफल हो पाते हैं। इन तीन तीन गेंदबाजों के अलावा भी दोनों के पास कुछ अच्छे गेंदबाज और हैं, जैसे कि भारत के पास axarpatel हैं जो लगातार मैच जीतो प्रदर्शन कर रहे हैं, तो southafrica के पास भी keshavmaharaj जैसे स्पिनर हैं जो कि अपने दम पर मैच जिताने का मादा रखते हैं और साथ ही साथ बल्लेबाजी भी दोनों ही गेंदबाज कर लेते हैं, axarpatel भी और keshavmaharaj भी। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि फाइनल मुकाबले में किसकी गेंद विपक्षी टीम के खिलाड़ियों को ज्यादा परेशान कर पाती है। तो ये थे वो छह छह खिलाड़ी जो लगातार अपनी अपनी टीम की तरफ से मैच जिताऊ प्रदर्शन कर रहे हैं, अपनी टीम को लगातार मैच जिता करके फाइनल तक ले आए हैं। दोनों ही टीमें अब तक इस विश्व कप में एक भी मैच नहीं हारी हैं, तो ऐसे में देखना दिलचस्प रहेगा कि कौन सी टीम यहां पर इस विश्व कप का एकमात्र मुकाबला हारती है और वो मुकाबला फाइनल होगा। तो कुल मिला के आप लोगों का क्या विचार है, आप लोगों की राय में कौन सी टीम यहां पर बाजी मारती हुई नजर आ रही है, कौन सी टीम टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की विजेता बनेगी, अपनी राय कमेंट करके जरूर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार।